पहले सूत्र लेते हैं और फिर आज की इन सूत्रों पर थोड़ी सी बात करते हैं। नरगम तिरिख जोणिम मानुष भावं च देवलोकं च। सिद्धेय सिद्धवसहिं छज्जीवणियं परिकहे। जह जीवा बज्झन्ति मुच्चन्ति जह ये परिकिलिस्सन्ति। जह दुःखाणम् अन्तं करेन्ति केई अपडिबद्धा। नरगम तिरिख जोणिम, नरक और त्रियक योनि, त्रियंच योनि, मानुष भावम मनुष्य भव, च देवलोकम च और देवलोक। सिद्धे असिद्ध वसही, सिद्ध अवस्था में, सिद्ध वसति में निवास करने वाले सिद्ध, छज्जीवणीयम परिकहे और छह जीव निकाय परिकथित अच्छे ढंग से कहे गए हैं। जह जीवा बज्झंती मुच्चंती, जैसे जीव बंधता है वैसे मुक्त भी होता है। जह ये परिकिल्लस किलिसंती, जैसे परिक्लेश पाता है, दुख पाता है। जह दुखाणम अंतम करेंति के परिबद्धा, जह से दुखी होते हैं या अप्रतिबद्ध होकर कोई जीव समस्त दुखों से मुक्त होकर या उनका दुख, दुखों का अंत कर देते हैं। ये चीजें बहुत स्पष्ट तौर पर, बहुत ही स्पष्टता से कही गई हैं। कौन सी बातें? तो परमात्मा कहते हैं कि नरक, त्रियंच योनि, मनुष्य भव, देवलोक और सिद्ध अवस्था में जो सिद्ध जीव हैं वो, और छह जीव निकाय, इन सबको बहुत अच्छे तरीके से कहा गया है या पूरी तरीके से इनको समझाया गया है। जैसे जीव बंधते हैं वैसे ही मुक्त भी होते हैं, जैसे परिक्लिष्ट होते हैं, जैसे दुखी होते हैं, जैसे पूरे तरीके से पीड़ित होते हैं, वैसे ही अप्रतिबद्ध होकर कुछ लोग, कुछ जन, कुछ जीव समस्त दुखों का अंत भी कर देते हैं।
इन दो सूत्रों में परमात्मा ने भवचक्र का और भवचक्र से दूसरे आयाम सिद्ध का निर्वाण का वर्णन किया है। उसके विषय में कुछ उन्होंने सूचनाएं दी हैं। परमात्मा कहते हैं कि जैसे नरक गति, त्रियंच गति, मनुष्य गति, देव गति। त्रियंच गति अर्थात और फिर इन छहों का या इन चारों गतियों को छह जीव निकाय में बांटा गया है, जिसमें पृथ्वी काय, अपकाय, तेजस काय, वायु काय, वनस्पति काय और त्रस काय। पृथ्वी काय अर्थात पृथ्वी के रूप में उन जीवों का समूह जो पृथ्वी को शरीर के रूप में धारण करते हैं। मिट्टी के जितने भी रूप हैं उन सारे रूपों में उनके शरीर होते हैं और उन शरीरों में वो जीव निवास करते हैं, इसलिए पृथ्वी काय जीव कहलाते हैं। अपकाय पानी के अनेक रूपों में जो जल है, जल ही जिनका शरीर है या जल को जो शरीर के रूप में धारण करते हैं वो जीव, उन जीवों का समूह अपकाय कहलाता है या जल काय कहलाता है, या पानी ही जिनका शरीर है ऐसे वो अपकायिक जीव हैं। तेजस काय अग्नि के बहुत सारे रूपों में जिन्होंने अग्नि को ही अपना शरीर रूप धारण किया है या अग्नि को शरीर रूप में अंगीकार करके जो उन शरीरों में निवास करते हैं, उन तेजस कायिक जीवों को तेजस काय कहते हैं, अग्नि काय कहते हैं। वायु, हवा जिनका शरीर है उन जीवों को वायु काय कहते हैं और ऐसे जीवों के समूह को वायु काय कहा जाता है। उसके पश्चात है वनस्पति काय। पेड़ और पौधों के रूप में ये जितने भी वनस्पति आपको दिखाई देती है, वनस्पति के जितने भी प्रकार आपको दिखाई देते हैं, ये सब वनस्पति काय में है। अर्थात वृक्ष, पेड़, पौधे, अंकुरण, बीज आदि के रूप में ये जितने भी पेड़ पौधे हैं, जिन्होंने इन पौधों को, इन पत्तों को या इन बड़े-बड़े वृक्षों को या छोटे-छोटे पादपों को जिन्होंने अपना शरीर धारण किया है, अपने शरीर के रूप में अंगीकार किया है, उसे हम वनस्पति काय कहते हैं। और फिर आखिरी है त्रसकाय। त्रसकाय में बेइंद्रिय से लेकर संगी पंचेंद्रिय तक समस्त जीवों का समावेश हो जाता है। त्रस का मतलब होता है चलने वाला, फिरने वाला, जो एक जगह से दूसरी जगह जा सकता है। तो ए बेइंद्रिय से लेके पंचेंद्रिय तक जितने भी जीव हैं, फिर इसमें मनुष्य भी आ जाते हैं। त्रियंचों की बहुत सारी प्रजातियां आ जाती हैं। वैसे पेड़ पौधे आदि भी, और ये वनस्पति काय वायुकाय, तेजस्काय, पृथ्वीकाय, अपकाय, ये जो है ये भी त्रियंच में गिने जाते हैं। परंतु त्रियंच में केवल ये ही नहीं है, त्रस में बेंद्रिय से लेकर पंचेंद्रिय तक जो चार पैरों पर चलने वाले बहुत सारे बड़े बड़े जो जो भी जीव हैं, मनुष्येतर जितने भी जीव आपको चलते हुए फिरते हुए जो भी दिखाई देंगे वो त्रियंच गति में गिने जाएंगे। परंतु वो त्रियंच गति में वो हैं जिन्हें हम त्रस कहते हैं, स्थावर नहीं कहते। अब इसे भी थोड़ा सा समझ लिए। स्थावर कहते हैं जो एक जगह स्थिर रहता है, जिसको यदि उसकी गति भी होती है, जैसे हवा है या जैसे पानी है, तो उसको चलने के लिए, उसको बहने के लिए कोई निमित्त की आवश्यकता होगी। यदि निमित्त नहीं होगा तो फिर वो चल नहीं पाएंगे। जैसे पानी यदि थोड़ा भी ढलान मिल गया तो पानी गति करने लग जाता है, हवा बहती है तो आप कहोगे कि हवा तो बहती एक जगह तो रहती नहीं है। तो भैया हमारा क्योंकि वातावरण ऐसा है इसलिए वो क्या करती रहती है, स्थूल हवा इस तरीके से गति करती, परंतु फिर भी वो स्थावर में गिने जाते हैं। मिट्टी तो स्पष्टतः स्थावर है, इसी तरीके से पेड़ पौधे हैं ये भी स्थावर है। तो ये स्थावर जीवों को जो एक जगह रहते हैं उसे हम क्या कहते हैं, स्थावर कहते हैं। और त्रस का मतलब जो एक जगह से दूसरी जगह, दूसरी से तीसरी जगह ऐसे गति कर सकते हैं, उन्हें हम त्रस कहते हैं। त्रस में फिर हम मनुष्य भी आते हैं, देवता भी आते हैं और नारकी भी आते हैं। और त्रियंच के बहुत सारे बेंद्रिय से लेकर पंचेंद्रिय तक पशु पक्षियों का, कीड़ियों का, पतंगों का, जलचर जीवों का, खेचर जीवों का, सब का वर्णन उसमें हो जाता है, समावेश इसमें हो जाता है। इस तरीके से ये सारी के सारी इसको कहता, इसका नाम दिया है भगवान ने चतुर्गति संसार, चार गति रूप ये संसार है। इस चार गति रूप संसार में जीव भ्रमण करता है, जीव भटकता है, या जीव इस चक्र में बस एक गति से दूसरी गति में क्या करता है, बस इसी तरीके से घूमता है, फिरता है। पर यहां पर निराश होने की आवश्यकता भी नहीं है, क्योंकि ये तो केवल एक चक्र जैसा आपको दिखाई देगा कि बस घूम रहे हैं इसमें तो हम, परंतु परमात्मा एक आशा की किरण और देते हैं और वो कहते हैं सिद्ध सिद्धे असिद्ध वसहिं, सिद्ध अवस्था में, सिद्ध वसति में, सिद्ध के जो उनका अपना आलय है, जो अपना घर है, जो अपना स्वभाव है, उसमें भी निवास करने वाले जो सिद्ध हैं वो भी। तो दोनों ही चीजें आपके सामने हैं। एक तो है जो जीव अपने स्वभावस्थ है, जो अपनी ही आत्मा में है, जिन्होंने अपने दृष्टा में अवस्थान किया है, ऐसे ईश्वर कोटि जो जीव हैं उन्हें हम सिद्ध कहते हैं। और दूसरे हैं जिन्हें अपने स्वभाव का बोध नहीं है, जिन्हें अपने स्वरूप का ज्ञान नहीं है। तो अब ये अपने स्वरूप का ज्ञान न होने के कारण ये क्या करते हैं, ये पर घर में घूमते हैं। हमारे एक jain कवि हुए हैं दयानत राय जी, उन्होंने एक बहुत अच्छा गीत बनाया है और उस गीत का मतलब है, हम तो कबहू न निज घर आए, हम तो अपने घर में कभी नहीं आए। अपना घर मतलब ये आत्मा का, ये स्वभाव का जो घर है, ये जो सिद्ध अवस्था का जो घर है, इसमें घर, इस घर में नहीं आए। तो इस घर में ना आने की वजह से क्या हुआ है, एक भटकन है। ये बिल्कुल ऐसे ही है जैसे आप किराए के घर पर जब तक रहते हैं तब तक तो भैया घर बदलने ही पड़ते। कब अल्टीमेट मेटम आ जाए, कब आपके लिए भैया वो फरमान आ जाए कि भैया एक महीने का समय है आपके पास, अब हमारा घर क्या कर दो, खाली कर दो, तो करना पड़ता है। न भी आपको खाली करना पड़े तो भी एक भाव तो रहता है ये मेरा घर नहीं है। इसी तरीके से जब तक आप इस अपनी अवस्था में स्थिति नहीं करते, जब तक अपनी अवस्था में अवस्थान अवस्थित नहीं हो जाते, तब तक ये घरों को बदलने का चक्र, ये पड़ावों पर पड़ावों को बदलने का एक फेरा, ये चलता ही रहता है। और इसी को ही तो परमात्मा कह रहे हैं, चरे नरक गति, त्रियंच गति, मनुष्य भव, देवलोक, फिर छह जीव निकाय जीव हैं, इन सब में बस ऐसे ही चक्कर खाता रहता है, ऐसे ही भटकता रहता है। इस भटकन के लिए ना, जब अगर हम जीवों को देखें तो इस भटकन में तीन चीजें दिखाई देंगी आपको, और इसे आप खुद से भी रिलेट कर सकते हैं, खुद से भी जोड़ सकते हैं, और जोड़ना भी चाहिए क्योंकि भैया प्रवचन तो हमारे लिए होता है, अपने लिए तो होता है। तो इसे खुद से संबंधित करके देखें तो आपको पता चल जाएगा कि जीवन किस तरीके से हमारा निरर्थक और व्यर्थ चला जा रहा है। और जीवों के साथ एक कलंक ही कहूंगा मैं, कलंक का मतलब उन पर दाग है ये। अब क्योंकि जितने भी जीव हैं मनुष्य के अलावा वो प्रकृति के अधीन होकर जीते हैं, पर मनुष्य जो है वो तो विवेक और बुद्धि का स्वामी है ना, तो उसको तो सोचना चाहिए। परंतु मैं देखता हूं कि बड़े-बड़े बुद्धिशाली पढ़े लिखे लोग भी इन चीजों, इन चीजों के फेर में पड़े रहते हैं। ये दाग उनके जीवन में भी दिखाई दे जाते हैं। कारण क्या है? कारण यही है कि अपने घर का पता ही नहीं है, और पता भी है तो अपने घर में वापस आना ही नहीं चाहते। पड़ोसियों की मेहमानबाजी इतनी भाग गई है कि अपने घर की याद ही नहीं आती। संसार इतना रुच गया है, संसार मन में इतना रम गया है कि अपने घर सिद्ध अवस्था की याद ही नहीं आती, उसकी स्मृति ही नहीं होती। और सदगुरु यदि थोड़े सी स्मृति करवाने की, थोड़ा सा याद दिलाने की कोशिश करें तो वहां उबासियां आने लग जाती हैं, नींद आने लग जाती है। पहली बात परमात्मा कहते हैं कि तीन कलंक हैं जीव के साथ, और जीवों को छोड़ो, मनुष्य के साथ तीन कलंक उसने जोड़े हुए हैं अपने जीवन में। सबसे पहला जो दाग है, सबसे पहला जो कलंक है, वो जोड़ा है, वो कहते हैं उद्देश्यहीन जीवन।
जीवन तो है परंतु कोई उद्देश्य ही नहीं है। अब आप कहोगे कि ऐसे कैसे कह सकते हो आपके उद्देश्य नहीं है, हम तो एक बच्चे को पैदा होने से पहले उद्देश्य पकड़ा देते हैं। हमारा बच्चा डॉक्टर बनेगा, हमारा बच्चा इंजीनियर बनेगा, अरे मेरा लाल तो भैया ना ये बनेगा वो बनेगा, मेरा नाम करेगा रोशन, जग में मेरा राज दुलारा। अभी वो पैदा भी नहीं हुए, अब उससे पहले आप उसके लिए निर्धारित कर देते हैं कि हमारा बेटा क्या बनेगा। बाद में वो बने या ना बने, वो अपनी ही एक नई दिशा, एक नया रास्ता अख्तियार कर ले, वो बात अलग है। पर फिर भी सपने तो होते हैं ना आपके कि भैया हम अपने बच्चों को ऐसा बनाएंगे, वैसा बनाएंगे, ये करेंगे और वो करेंगे। सपने तो आप देखते ही हो। इन सपनों में आप एक चीज पर गौर नहीं करते कि आपके जितने भी लक्ष्य होते हैं, जितने भी उद्देश्य होते हैं और उद्देश्यों के लिए जितने भी संकल्प होते हैं, वो सारे के सारे इसी संसार से संबंधित हैं। आपको डॉक्टर भी बनना है, आपको इंजीनियर बनना है, आपको लॉयर बनना है, आपको आपको जज बनना है, या आपको पढ़ाई लिखाई करके कुछ भी, आप जो भी बनते हैं वो इसी संसार के लिए बनते हैं। आप जो भी निर्धारित अपने जीवन के लिए लक्ष्य निर्धारित करते हैं वो इसी संसार में होता है और इसी संसार का होता है। संसारेतर जगत की आपको कोई सूचना, कोई समाचार होते ही नहीं है। तो उद्देश्यहीन जीवन है। उद्देश्यहीनता का ये जो जीवन है ये बस निरुद्देश्य है। उद्देश्य का और उसे थोड़ा सा समझ लीजिए, क्योंकि जब हम दुनियादारी को जीते हैं, हम बड़े-बड़े सफल लोगों को देखते हैं, तो बड़े-बड़े सफल लोगों को देखने के बावजूद आपको लगेगा कि क्या ये लोग सफल हैं तो क्या इनका जीवन उद्देश्यहीन हो गया? भैया इतने बड़े-बड़े धनपति हैं, इतने बड़े-बड़े बिजनेसमैन हैं, इतने बड़े-बड़े बड़े-बड़े कंपनीज के, बड़े-बड़े फैक्ट्रीज के बड़े-बड़े मालिक हैं, बड़े नाम समाज में चलने वाला जिनकी तूती बोलती है ऐसे लोग हैं, बड़े-बड़े नेता हैं, बड़े-बड़े राइटर्स हैं, कितने सारे और कितने सारे आयाम हैं जिन जग, जिन आयामों में कितने सारे, कितने सारी फील्ड हैं और उन फील्ड में आप बिल्कुल जो सक्सेसफुल लोग हैं आप उनको देखें और देखकर देखो कि बताओ, और इतने कहो कि अभी इनको निरुद्देश्य जीवन है। तो उद्देश्य तब सफल कहा जाता है जब वो तृप्ति, जब वो एक संतुष्टि, आनंद, प्रसन्नता लाता है। आपका कोई सा भी उद्देश्य वो यदि प्राप्त होने के बाद आपको तृप्त ना करे, आपको संतुष्ट ना करे, आपको एक गहरी प्रसन्नता ना दे दे, आपके जीवन में गहराई ना लाए, तो आप निश्चित मानो कि उद्देश्य को पाना ये न पाने के बराबर है। इसीलिए तो वीतराग प्रभु कहते हैं कि भैया उद्देश्यहीन जीवन है। उद्देश्यहीन जीवन क्यों है? क्योंकि हमारा सारा उद्देश्य यही है कि हम थोड़ा पैसा कमा लें, हम अच्छा सा घर बना लें, हम अच्छी गाड़ी खरीद लें, हम अच्छा अपना स्टेटस सिंबल बढ़िया स्टेब्लिश कर लें, हम बढ़िया बढ़िया से बढ़िया समाज में, दुनिया में हम अपना नाम कर लें। केवल आपके उद्देश्यों में ये चीजें होती हैं। और इन सारे उद्देश्यों को पूरा करने के लिए जो जीवन भर खटता रहता है, जो जीवन भर थकता रहता है, या अपनी नींद, अपनी चैन, अपनी शांति दांव पर लगाता रहता है, उसकी तरफ कभी आपका ध्यान नहीं जाता कि वो जो सारे के सारे लक्ष्य बना रहा है, जो सारे उद्देश्य खड़ा कर रहा है, उसे भी तो देख लो भैया, वो उद्देश्य बना किस लिए रहा है, वो किस लिए अपने सारे के सारे पड़ाव पर पड़ाव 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 पर पड़ाव बस लगे जा रहा है, भागे जा रहा है, दौड़े जा रहा है। उसकी दौड़ में कोई केंद्र भी है या नहीं, उसकी दौड़ का कोई परिणाम है भी या नहीं? बस यूं है कि बस भागे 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 और भागते भागते हार्ट अटैक हुआ और मर गए। पर यह जीव मात्र का दुर्भाग्य है कि उसके जीवन में उद्देश्य नहीं है। और उद्देश्य की सफलता तब होती है जब उसमें तृप्ति होती है, और तृप्ति तो केवल और केवल आत्मज्ञान से ही आती है। अज्ञानता में चाहे आप कितनी भी बड़ी सफलता अर्जित कर लें, अज्ञानता में आप सोने की लंका भी बना सकते हैं, परंतु उस सोने की लंका में आपको चैन न मिलेगा, नींद नहीं आएगी शांति से। कारण क्या है? कारण यह है कि बाहर में तो सोने की नगरी बना दी, पर भीतर में दरिद्र हो गए हो, भीतर में दीनहीन हो गए हो, भीतर से बिल्कुल ही गरीबी छा गई है, भीतर से दीनता प्रकट हो गई है। और भीतर की दीनता तो केवल और केवल ज्ञान से ही मिटती है, प्रकाश से मिटती है। और जब आत्मबोध का प्रकाश आता है जीवन में, तब आपको वो अतृप्ति का, असंतुष्टि का सारा का सारा मैल धुलकर समाप्त हो जाता है। तो उद्देश्य ये नहीं है कि तुम्हें स्वर्ण की लंका बनानी है, बनाओ कौन मना करता है, परंतु जो बनाने के लिए जूझ रहा है उसको मत भूलो, क्योंकि यदि तुम उसको भूल गए तो तुम बना तो लोगे, परंतु किसी दिन कोई हनुमान आएगा और लंका की आग लगाकर सब स्वाहा कर जाएगा। तो उद्देश्यहीन जीवन ये जीवन का पहला पहला दाग है, ये पहला कलंक है जो हम सभी पर लगा है। और दूसरा कहा दिशाहीन जीवन। एक तो है निरुद्देश्य भटकना, दूसरा है दिशाहीन।
कोई दिशा ही नहीं है जीवन की, और दिशा नहीं है इसलिए कोई दशा ही नहीं है जीवन की। आप देखते हैं ना, जैसे कोल्हू का बैल, चलो आजकल तो नहीं होते, पर पुराने जमाने में जब कोल्हू, आज भी अगर दूर दराज के गांव में होंगे तो कोल्हू का बैल क्या करता था भैया, वो घूमता था, उसके कंधे पर वो कोल्हू का वो एक बड़ा सा डंडा होता है कोल्हू में, और उसके ऊपर एक लंबा सा डंडा लगा के फिर उसको बैल के कंधे से जोड़ के और फिर बैल घूमता रहता था और कोल्हू घूमता रहता था। अब सुबह से लेकर शाम तक वो घूम रहा है वो बैल। अब आप बताइए कि उस बैल का घूमना तो बहुत सारा है, पर पहुंचना कहाँ है, जा कहाँ रहा है वो? तो आप कहोगे कि उसको जाने की क्या जरूरत है, क्योंकि यदि वो इधर उधर चला गया तो फिर तेल कैसे निकलेगा। हाँ, बात तो सही है आपकी। उसको तो चलो उसके घूमने का एक परिणाम तो मिला कि सुबह से लेकर शाम तक काफी सारा तेल निकाल दिया उसने, पर आप तो देखो, आपका तो ये सारे के सारे दिशाहीन जीवन में खुद का तेल निकल जाता है, फिर खुद का सारा का सारा रस सूख जाता है जीवन का। आप बचपन में और आज के अपने जीवन में आप कंपेयर करके देखो खुद को। आप बचपन में जैसे आनंदित थे, बचपन में जैसे निश्चिंत थे, बचपन में जैसे सरल थे, या बचपन में जैसी आपकी सहजता थी, आज देखो क्या ऐसा है? होना तो ये चाहिए जैसे आप को जब बिजनेस पकड़ाया जाता है ना, जब माँ बाप आपको बिजनेस में उतारते हैं, या जब आप एक नई जॉब में उतरते हैं, या खुद ही आप एक अपना नया बिजनेस सेटअप चालू करते हैं, तो शुरू में क्या होता है, शुरू में आप थोड़ी सी पूंजी लगाते हैं, पूंजी लगाने के बाद आप उस पूंजी को बढ़ाते चले जाते हैं। बिजनेस करते हैं भैया, महीने दर महीने, साल दर साल आपका बिजनेस फूलता है फूलता है, खूब सारा आपको पैसा देता है। पहले दिन के मुताबिक और आज के दिन में यदि आप देखोगे तो एक फर्क महसूस करोगे ही करोगे कि हाँ, हमने काफी कमाया, हमने अपना बिजनेस काफी बढ़ाया। जैसे आप एक छोटी सी पूंजी को लाखों करोड़ों अरबों में बदल देते हैं, दुनिया में बदल ही रहे हैं लोग। अब आप यदि इस चीज को देखोगे तो इस चीज में आप बढ़ावा करते हैं, आप इसको वर्धमान कर देते हैं, आप इसको बढ़ा देते हैं, वृद्धि कर देते हैं इसमें। पर आप ये देखेंगे कि बचपन की सरलता वो एक पूंजी के रूप में प्रकृति से आपको मिलती है। बचपन की सरलता, सहजता, उसकी प्रसन्नता, उसकी खुशियां, उसका वो सहज भोलापन, वो सब कुछ आपको प्रकृति प्रदत्त सहज मिलता है। पर होता क्या है कि वो उस पूंजी का हम सत्यानाश कर देते हैं। जैसे जैसे बड़ा बड़े होते चले जाते हैं, बचपन का वो भोलापन खो जाता है, सरलता खो जाती है, सहजता खत्म हो जाती है, प्रसन्नता खत्म हो जाती है, निश्चिंतता का भाव खत्म हो जाता है। और आजकल तो गजब गजब तो ये है कि भैया डॉक्टर्स तो ये कहने लगे हैं कि आप जो डिप्रेशन जो आपको होता है, जो एंग्जाइटीज होती हैं बहुत तरीके की, उन सारी चीजों में ये बड़ी गजब की बात है कि जितने भी डिप्रेशन है या जितने भी एंग्जाइटी हैं, उन सब में ये सारी की सारी चीजें केवल माता पिता को नहीं होती, बल्कि अब गजब ये है कि माता पिता से ये बच्चों तक भी पहुंच सकती हैं, और पहुंच सकती नहीं है, पहुंच रही हैं।
बहुत सारे बच्चों को अपने आप डिप्रेशन होता है, अपने आप ही उनको एंजाइटी होती है, इन चीजों, इन बुरी चीजों के चक्कर में अपने आप फंस जाते हैं। तो लोग कहें क्यों भैया अभी तो बच्चा है, इसको काहे की फिक्र, काहे का डिप्रेशन हो गया इसको। कारण ये नहीं है कि उसको कोई डिप्रेशन का बीमारी, कारण ये है कि माता पिता डिप्रेस्ड हैं तो उनकी वजह से बच्चा भी डिप्रेस्ड हो गया। हमने जमाने को कहां से कहां पहुंचा दिया, और फिर भी आप कहते हैं कि हाँ हम तो बढ़िया जीवन है, क्योंकि थोड़ा सा बेहोशी, इसलिए तो महावीर प्रभु ने परिग्रह को मूर्छा कहा है, मूर्छा, बेहोशी। वो कहते हैं मुच्छा परिग्रहो बुद्धो, कि भैया ये परिग्रह मूर्छा है। मूर्छा का मतलब क्या होता है? बेहोशी। आप अपना होश खो देते हैं, आपका नर्वस सिस्टम क्या हो जाता है? डाउन हो जाता है। और नर्वस सिस्टम डाउन हुआ, एकदम से अपना होश खोया, अपनी कॉन्शियस, अपना कॉन्शियस लेवल आपका बिल्कुल ही गिर जाता है, आदमी हाथ पांव छोड़ देता है, बाहर की चीजों का पता नहीं रहता। पर इसका मतलब ये थोड़ी ना कि दुख खत्म हो जाता है, दुख तो वहीं का वहीं विद्यमान रहता है। मान लीजिए कि कोई सी दुर्घटना की वजह से आपको बेहोशी छा गई, तो वो दुर्घटना खत्म हो जाएगी क्या? डॉक्टर्स भी तो करते ही है ना ऑपरेशन। ऑपरेशन करते समय आपको एनेस्थीसिया दे देते हैं, या आजकल तो जिस हिस्से में ऑपरेट करना होता है उसी हिस्से को एनेस्थीसिया देके उसको ही सुन्न कर देते हैं बस। पर बात यह है कि जिस हिस्से पर आपने एनेस्थीसिया लगाया वो हिस्सा सुन्न तो हो गया, या आप बेहोश तो हो गए, पर क्या वो दुख या वो दर्द मिट गया क्या आपका? नहीं, दुख और दर्द तो वहीं का वहीं रहता है, वो तो वहीं है। हाँ, बस ये कि आपको वो अनुभव नहीं हो रहा। क्यों नहीं अनुभव हो रहा? क्योंकि उस हिस्से को वो जो एक नर्वस, वो जो भीतर नस नाड़ियां चल रही हैं, वो नस नाड़ियां आपको यहाँ सूचना देनी बंद कर देती हैं कि भैया यहाँ कुछ हो रहा है, तो आपको पता नहीं चलता। परिग्रह यही है, वो आपको दुख, संसार के दुखों से आ, उनका एहसास नहीं होने देता। घर में नया स्कूटर आया, नई गाड़ी आई, घर नया बना है, घर में कोई नई चीज आई है, घर में नई वधू आई है, घर में कुछ नया काम हुआ है, कोई नया दोस्त बन गया है, नया व्यापार खड़ा किया है, नई दुकान खरीदी है, नया कपड़ा खरीदा है, ये सारा का सारा परिग्रह है। और जैसा जैसा परिग्रह आता वैसे वैसे मूर्छित होता चला जाता आदमी। दुख वहीं का वहीं, और आदमी इन मूर्छाओं में पड़ के वो सारे के सारे दुख से एक बार के लिए भूल जाता है कि हाँ जीवन में दुख है, हाँ नया कपड़ा है ना, दुख होता रहे, नया घर तो है भैया, घरवाली तो है, चलो घरवाला तो है। इन सारी चीजों में जीवन के असली दुख को, अज्ञान के, मिथ्यात्व के, आत्म अबोधता के सारे दुखों को क्या कर देता है, भुला देता है।
तो दिशाहीन जीवन का मतलब ही यही है कि आपके जीवन में बस कोल्हू के बैल जैसी वाली स्थिति है। घूम रहे हो, घूम रहे हो, घूम रहे हो। भगवान महावीर कहते हैं कि जो तुम हर जन्म में वही है, हर साल में वही है, हर महीने में, हर दिन में, हर घंटे में, हर सप्ताह में, हर क्षण में, हर पल में वही है। मतलब वही हंसना, रोना, खाना, पीना, चलना, उठना, बैठना, जीना, मरना। बस एक दिन जन्म लेते हैं, खाते पीते हैं और फिर एक दिन मर जाते हैं, फिर एक फिर से जन्म लेते हैं, फिर एक खाते पीते फिर मर जाते हैं, फिर जन्म लेंगे, फिर खाएंगे पिएंगे और फिर मर जाएंगे। ये कह, भगवान कहते हैं कि ये जो चक्र है ना, इसमें बस चल रहा है, ये चक्र की तरह घूम रहा है। इसलिए पता है भगवान महावीर ने दो शब्द दिए हैं, इन पर थोड़ा गौर करें। एक बात उन्होंने कही कि ये है संसार चक्र। चक्र का मतलब ये होता है कि आपको वही वही आएगा। आप यदि एक गोल गोल चक्र में घूमते रहेंगे तो वही वही चीजें आपको रिपीट होंगी। आप यदि घर से लेके यहाँ स्थानक तक आते हैं और फिर उसी रास्ते से वापस घर तक जाते हैं, फिर वापस यहाँ आएंगे और यहाँ से वापस उसी रास्ते से वापस जाएंगे, तो आपके लिए वही घर, वही दुकानें, वही लोग, वही जमीन, वही मिट्टी, वही पत्थर, वही सब कुछ वही वही आता रहेगा। जितनी बार आप इसे रिपीट करोगे उतनी बारें वो सारी की सारी चीजें रिपीट होती चली जाएंगी। तो भगवान संसार को चक्र कहते हैं। चक्र क्यों कहते हैं? क्योंकि यहाँ कुछ नया नहीं हो रहा आपके साथ। आपको नया लग रहा है पर नया हो नहीं रहा। ये पहली बार नहीं है आपके साथ जो ये पहली बार घटित हो रहा हो, बस ये चल रहा है। इसलिए भगवान कहते हैं संसार चक्र। पर मोक्ष को उन्होंने चक्र नहीं कहा, मुक्ति को चक्र नहीं बोला। मुक्ति चक्र नहीं होता कुछ। संसार चक्र तो बोला, भव चक्र तो बोला है। भव चक्र, संसार चक्र एक ही बात है। दुनियावी चक्र है ना, जहां सब बस घन चक्र की तरह घूमते रहते हैं। पर बात यह है कि मोक्ष को हम चक्र नहीं कहते। क्यों नहीं कहते चक्र भैया? मोक्ष को मार्ग तो बोला है परंतु चक्र नहीं बोला। तो आप संसार चक्र से ही समझ जाएं कि उसकी असलियत क्या है। उसी से समझ में आ जाना चाहिए कि इसकी आ, सही मायनों में इसकी असलियत है क्या। तो पहली बात यह कि जीवन उद्देश्यहीन है। दूसरी बात यह है कि जीवन जो है वो दिशाहीन है, और ये हमारे ही निर्णय से ऐसा हुआ है। कोई उद्देश्य जीवन में है नहीं सार्थक, कोई दिशा हमने अपने जीवन को दी नहीं है। उद्देश्यता तो केवल पुण्य भाव में प्रकट होता है। जीवन की जीवन का सही उद्देश्य तो केवल पवित्रता में प्रकट होता है। यदि पवित्रता नहीं है, यदि पुण्य जीवन में नहीं है, धर्म जीवन में नहीं है, तो उद्देश्य प्रकट होगा कैसे?
हमारे यहाँ पे संसार चक्र में रहने वाले जीव जो बेभानी से, जो मूर्छा और बेहोशी और प्रमाद से इस चक्र में ही सुख खोज रहे होते हैं, उनको आचार्य हरिभद्र सूरी ने एक शब्द दिया है उनके लिए। वो कहते हैं ये भवाभिनंदी लोग हैं, भवाभिनंदी। ये शब्द बड़ा गहरा है, भवाभिनंदी। एक श्लोक उन्होंने दिया, भवाभिनंदी जीव किसको कहते हैं? तो वो कहते हैं क्षुद्रो लाभ रते दीनो मत्सरी भयवान शठः अज्ञो भवाभिनंदी स्यान्निष्फलारंभ संगतः। वो कहते हैं कि जो भवाभिनंदी जीव होते हैं ना, इनका पहला लक्षण है, पहला लक्षण क्या का? क्षुद्र होते हैं। क्षुद्र पामर, छोटी सोच वाले, छोटा सा दिल होता है, ब्रॉड माइंडेड नहीं होते, उदारता नहीं होती। तो उदारता नहीं होती तो इसलिए कहते हैं क्षुद्र है। तो जो क्षुद्र होगा वो भवाभिनंदी होगा। भव अभिनंदी, भव का अभिनंदन करने वाला, बड़ा खुश होने वाला, वाह वाह मजे आ गए। तो जो केवल संसार में ही मजे आ गए वाले भाव से रहता भैया, उसको कहा ये भवाभिनंदी। और उसका पहला लक्षण वो क्षुद्र होगा, छोटे दिल का होगा, उदार सोच नहीं होती उसकी। फिर दूसरा क्या कहा? करे वो होता है लाभ रति। लाभ रति का मतलब कोई भी लाभ हो जाए, छोटा या बड़ा, बड़ा खुश हो जाएगा, बड़ा प्रसन्न, लड्डू बांटेगा गली गली में। बच्चा पैदा होने का तो घर में बड़ा प्रोग्राम रखेगा, हर साल जन्मदिन आएगा तो बड़े धूमधाम से जन्मदिन मनाएगा। ये भूल जाता है कि भैया तेरे जीवन का एक साल कम हो गया, बल्कि उसका मातम मनाना चाहिए कि एक साल और कम हो गया हमारे जीवन का, पर नहीं खुश होता है। हर साल बढ़िया बढ़िया केक का, केक काटता है, जितने साल का हो जाता है उतना मंजिला केक काटता है। जितना दुनिया में उलझता है, उलझनों को बढ़ाता है, उतना ही आनंदित होता है। तो का लाभ रति, संसारिक लाभ में बड़ा प्रसन्न होगा, बहुत खुश हो जाएगा कि हाँ बहुत बढ़िया हो गया, मजा आ गया, आनंद आ गया। और उसका आनंद का केंद्र ही संसार है, और संसार का मतलब उसका नहीं है, वो आज है कल कल नहीं है, कल है परसों नहीं है, और निकल जाएगा, उसके हाथ से छिटक जाएगा। पर है लाभ रति वाला, बड़ा प्रीति युक्त, बड़ा प्रसन्न हो जाता है जब दुनिया का कोई लाभ होता है। तीसरी बात कही, उसके लक्षण कहा दीन होता है। दीन का मतलब बिल्कुल दैन्यता से युक्त हो जाता है, आत्म तेज नहीं होता, आत्म ओज नहीं होता, साहस नहीं होता, दरिद्र की तरह बिल्कुल मन में ऐसे मरे पिटे भाव लेकर घूमता रहता है। इसको कहते हैं दैन्य, दीन हो जाना। तो कहा लाभ रतिर दीने, दीन होता है, रंक की तरह बिल्कुल ही दीनता में जीने वाला। और भगवान महावीर क्या कहते हैं साधक के लिए? अधीन मन सोच रे। साधक के लिए जरूरी है अधीन मन होकर विचरण करे।
दीनता अपने मन में ना आने दे कि हाय मेरा क्या होगा, मुझे तो लोग पूछते भी नहीं है, मुझे तो सही ढंग से खाने को भी नहीं मिलता, सही ढंग से कपड़े भी नहीं है आजकल पहनने के लिए, तो आजकल तो शरीर भी ठीक नहीं रहता, आजकल तो लोग भी साथ नहीं देते, रिश्ते नाते वाले भी पता नहीं क्यों मुंह फैलाए फैलाए फिरते हैं। ये सारी की सारी चीजें जब संसार की सोचते हो, नातों और रिश्तों की सोचते हो, घर और परिवार की सोचते हो, और फिर सोच सोच कर कुढ़ते हो, सोच सोच कर डिप्रेशन में जाते हो, भगवान कहते हैं ये दीनता है। और ऐसी दीनता साधक के मन में नहीं होनी चाहिए, धर्मात्मा के व्यक्ति मन में नहीं होनी चाहिए। हाँ, सांसारिक का तो ये लक्षण ही है, भवाभिनंदी जीव का तो ये गुण है कि वो दीन होगा, उसके मन में ऐसी ही बातें चलेंगी। फिर उसके बाद कहा मत्सरी, चुगलखोर, ईर्ष्यालु, जो भी गुणवान लोग हैं, धनवान लोग हैं, पढ़े लिखे लोग हैं, नामधारी लोग हैं, उनसे चिढ़ेगा, अरे इनका नाम कैसे हो जाता है यार, ये वैसे कैसे कमा लेते हैं, जरूर कोई ना कोई ना गड़बड़ घोटाला करते होंगे, नहीं तो पैसा इतनी जल्दी कमाया नहीं जा सकता। तो फिर उन पर नाम धरता है, उनसे चिढ़ता है, कुड़ता है, बोलता नहीं है पर भीतर भीतर में उनसे जलता है। तो जो दूसरों से जलन रखता है उसको कहा मत्सरी। राग द्वेषी होता है, भयवान, डरता रहता है, किसी न किसी चीज से डरा रहेगा। और संसार का तो मतलब ही डर है। उसके बाद का मायावी, शठ होता है, ढीठ, कितनी भी पिटाई खा ले संसार की, पर संसार से हटेगा नहीं। फिर का ये ढीठ है। और आखिरी का अज्ञ, अज्ञ का अर्थात आत्मबोध रहित होता है, अपने आप के बारे में जानता ही नहीं है। ये सारे के सारे लक्षण देखिए किस तरीके से भवाभिनंदी जीव के आचार्य हरिभद्र सूर्य ने कहे। और ये संसारिक जीवों पर घटित होंगे, आप दूसरों को मत देखें, आप देखेंगे कि ये जीवन में, ये हमारे ही मन में ये सारे के सारे दोष बने बैठे हैं। और जब तक इनमें से कोई सा भी दोष शेष है मन में, तब तक याद रखना कि भवाभिनंदी हो। भवाभिनंदी मतलब संसार का अभिनंदन करने वाले, संसार की प्रशंसा करने वाले, संसार में मोद मनाने वाले। तो पहला कहा जीवन का पहला कलंक है निरुद्देश्यहीन जीवन, निरुद्देश्य जीवन। दूसरा कहा दिशाहीन जीवन, और तीसरा कहा विचारहीन जीवन। इतना सारा यदि सुनकर भी यदि मन में भवचक्र से मुक्त होने का कोई विचार ना आए, परमात्मा को कोई ख्याल ना आए, तो याद रखना कि ये विचारहीन जीवन है। विचारहीन जीवन का मतलब ही यही होता है कि विचार तो बहुत होते हैं, बहुत, दुकान कैसे कर लूं, रिश्ते कैसे बना लूं, बेटे को कैसे ब्याहना है, कितने बड़े घर में रिश्ते जोड़ने हैं या क्या करना है, दुनिया को कैसे बढ़ाना है, इन सारे विचारों की भीड़ में एक भी विचार ये नहीं होता कि सत्य को कैसे पाना है, कि परमात्मा को कैसे प्रेम करना है।
इसी को कहते हैं विचारहीन जीवन। अपने को सही और सटीक दिशा में कैसे बढ़ाना है, यदि ये विचार आपके मन में नहीं है तो ये विचारहीन जीवन है। फिर चाहे विचारों की भीड़ ही क्यों ना हो, पर विचार तब विचार है जब वो आत्मविचार हो। आत्मविचार नहीं है तो कोई विचार विचार ही नहीं है, उसे विचारहीन अवस्था कहते हैं। तो ये तीन दोष हैं, इन तीन कलंकों से बचने की कोशिश करें। यदि आप बचने की कोशिश करेंगे तो जीवन में उद्देश्य होगा, अर्थात आप होंगे। जीवन में दिशा होगी, अर्थात सिद्ध की अवस्था होगी। और जीवन में विचार होगा, अर्थात आप स्वयं होंगे। यदि ऐसा होगा तो जीवन दिव्य बनेगा, भव्य बनेगा। इन्हीं भावनाओं के साथ ओम शांति।